हेलो एवरीवन, आप सभी को मेरा नमस्कार। CRESCENT MATHEMATICS CLASSES में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज आप लोगों ने इस वीडियो का थंबनेल तो देख ही लिया होगा। आज हम लोग Lt टीचर यानी सहायक अध्यापक के बारे में पूरी चीज़ें डिस्कस करेंगे कि वो कैसे भर्ती होते हैं, क्या उनका स्केल रहता है और उनकी कितनी in hand सैलरी मिलती है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आज आपके सामने आज के न्यूज़पेपर में जो न्यूज़ आई है उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करना चाहूँगा। तो देखिए, आज के न्यूज़पेपर में आया है कि जल्दी ही आपके समूह गाँव में जो ढाई हज़ार पदों पर भर्ती जल्दी स्टार्ट होगी। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग अब एलटी में 1200 शिक्षकों की भर्ती करने वाला है। ओके, ये भर्ती वैसे काफ़ी विवादित रही है, इसमें काफ़ी सारे चेंज होते रहे क्योंकि बीच में जो शिक्षा विभाग है उसने अपनी seva niymawali भी चेंज कर दी थी, तो उसके कारण भी लगातार इसमें चेंज होते रहे, तो इस कारण ये अटकती रही है। तो लेकिन अब इतना तो श्योर है कि 1200 पदों पर अब भर्ती जल्द ही स्टार्ट हो जाएगी। जैसा कि न्यूज़ में दिया हुआ है कि 22 जुलाई के बाद इन पदों पर आवेदन प्रक्रिया पूरी हो जाएगी और उसके बाद जल्दी ही Lt टीचर और सहायक लेखाकार और इनके पदों पर भर्ती प्रक्रिया स्टार्ट की जाएगी। तो आप सभी लोगों के लिए जो Lt टीचर बनना चाहते हैं, सहायक अध्यापक बनना चाहते हैं, उनके लिए बहुत ही सुनहरा अवसर है। तो बच्चों, अब हम डिस्कस करेंगे कि अगर आप Lt टीचर या सरकारी टीचर बनना चाहते हैं या सहायक अध्यापक बनना चाहते हैं तो आपको इसके लिए क्या-क्या करना पड़ेगा, इसके लिए क्या योग्यता होनी चाहिए, क्या आयु सीमा होनी चाहिए, इन सभी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। हमारे यहाँ उत्तराखंड में शिक्षकों को भर्ती करने के तीन तरीके होते हैं। तीन तरीके से शिक्षक आते हैं। एक होते हैं प्राथमिक शिक्षक, यानी जिनको हम बोलते हैं प्राइमरी टीचर। दूसरे होते हैं आपके सहायक अध्यापक, यानी इनको बोलते हैं Lt टीचर, यानी लाइसेंसीय टीचर बोला इनको बोला जाता है। इसके अलावा तीसरे होते हैं प्रवक्ता, यानी लेक्चरर। ओके, अब इसमें जो प्राइमरी टीचर होते हैं जनरली आपके जो जितने भी प्राथमिक विद्यालय हैं, राजकीय प्राथमिक विद्यालय, वहाँ इनकी ज्वाइनिंग मिलती है। Lt टीचरों को जितने भी जूनियर हाई स्कूल हैं या आपके माध्यमिक विद्यालय हैं, वहाँ पर इनको, या इंटर कॉलेज हम इसको बोल सकते हैं, वहाँ पर इनकी नियुक्ति होती है। इसी तरह से जो प्रवक्ता होते हैं इनकी भी राजकीय इंटर कॉलेजों में नियुक्ति होती है। तो आज हम बच्चों डिस्कस करेंगे एलटी के बारे में कि जो एलटी यानी लाइसेंसीय टीचर यानी सहायक अध्यापक, इसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे कि भाई इसकी क्या seva niymawaliयाँ हैं, ये कैसे भर्ती होता है, इसके लिए क्या-क्या अर्हताएँ हैं और जब ये आप भर्ती हो जाओगे तो आपको सैलरी कितनी in hand मिलेगी। तो ये पूरा जानने के लिए आप वीडियो अंत तक देखिएगा। तो बच्चों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो सहायक अध्यापक होते हैं सामान्य शाखा के और एक सहायक अध्यापिका होती है सामान्य शाखा और महिला शाखा, यानी सामान्य सहायक अध्यापक सामान्य शाखा में भर्ती किए जाते हैं, जबकि सहायक अध्यापिका अध्यापिकाओं को सामान्य शाखा और महिला शाखा दोनों में भर्ती होने का चांस मिलता है। महिला शाखा से मतलब है कि जो आपके महिला के कॉलेज होते हैं स्पेशली जहाँ पर लड़कियाँ ही पढ़ती हैं, तो उनके लिए भी महिला टीचर ही एलिजिबल होती हैं। ओके, तो इसमें होता क्या है कि जब आपके अगर इसके नियम देखें तो 60% के जो पद होते हैं, यानी 60% पद होते हैं वो सीधी भर्ती द्वारा होते हैं, जिनकी हम बात कर रहे हैं, जो कि आपका यूके ट्रिपल एस सी निकालने वाला है। ओके, इन पदों पे जो भर्ती होगी यूके ट्रिपल एस सी कराएगा, जो कि आप लोग अगर आप एल टी टीचर बनना चाहते हो तो आप यूके ट्रिपल एस सी में आप उसको फॉर्म भरेंगे, तो इन 60% पे जो भर्ती होती है वो यूके ट्रिपल एस सी आपका आयोजित करवाएगा। ओके, इसके बाद जो 30% भर्ती होती है वो आपके जो प्राइमरी टीचर होते हैं, या आपके, आप इसमें देख सकते हैं कि राजकीय प्रारंभिक शिक्षा के अंतर्गत कार्यरत प्रधान अध्यापक हो गए, प्राथमिक विद्यालय, सहायक अध्यापक, उच्च प्राथमिक विद्यालय एवं सहायक अध्यापक राजकीय आदर्श विद्यालय। आदर्श विद्यालय के अंदर जो जितने भी लोग होते हैं ये प्रमोशन होके आते हैं, तो 30% पद यानी प्रमोशन से भरे जाते हैं। ओके, तो अब 60 और 30 हो गए 90, तो बाकी के जो 10% पद हैं, 10% पदों में भी इन्हीं लोगों को विभागीय परीक्षा द्वारा प्रमोट होने का चांस मिलता है। ओके, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं कि दस प्रतिशत पदों पर राजकीय प्रारंभिक शिक्षा के अंतर्गत कार्य कार्यरत सहायक अध्यापक प्राथमिक विद्यालय, प्रधानाध्यापक प्राथमिक विद्यालय, सहायक अध्यापक उच्च प्राथमिक विद्यालय एवं सहायक अध्यापक राजकीय आदर्श विद्यालय। इसमें जो भी आपके एक नियम है, नियम आठ के अंतर्गत जो भी निर्धारित अर्हता को पूर्ण करेंगे उनको विभागीय लिखित परीक्षा द्वारा उनका चयन होता है। ओके, तो आपको समझ में आ गया होगा कि हमारे लिए कितना है, 60% है फिलहाल। अभी अगर आप टीचर नहीं हैं तो आपको 60% आपके लिए पद है। ओके, तो अब बच्चों हम जान लेते हैं कि भाई इसके लिए क्या-क्या अर्हताएं चाहिए। देखिए आपकी राष्ट्रीय अर्हता क्या होनी चाहिए, आप भारत का नागरिक होना चाहिए। अगर आप तिब्बती शरणार्थी हैं तो आप 1 जनवरी उन्नीस सौ बासठ से पहले आप भारत में आए होने चाहिए। ओके, तो सीधी सीधी सी बात है कि आपको इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप क्या होना चाहिए, भारत का नागरिक होना चाहिए। इसके अलावा बच्चों सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि जो आपको अधिमानी अर्हता मिलेगी कि अगर आपने प्रादेशिक प्रादेशिक सेना में कम से कम 2 वर्ष की सेवा की हो तो अन्य बातें समान होने पे आपको क्या होगा, इसमें सीधी भर्ती में अधिमान दिया जाएगा, यानी आपको कुछ अंक दिए जाएंगे। ओके, और आयु सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आयु में इसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट यही है कि आयु आपकी न्यूनतम 21 वर्ष होनी चाहिए और अधिकतम कितनी होनी चाहिए, 40 वर्ष होनी चाहिए, यानी 21 से 40 के बीच में आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। ओके, और इसी तरह से जो आपके <clears throat> जो आरक्षित वर्ग हैं उनको उनके आरक्षण के अनुसार इसमें आपका छूट प्रदान मिलती है। ओके, चरित्र सीधी बात है, चरित्र आपका अच्छा होना चाहिए, आप किसी भी सरकारी नौकरी से डिबार्डेड नहीं होने चाहिए, ठीक है, और किसी सरकारी नौकरी से आपका पदच्युत नहीं होना चाहिए या कोई भी आपके संबंध में कोई सिद्धेश नहीं होना चाहिए, ठीक है। वैवाहिक परिस्थिति आपकी सीधी सीधी बात है, एक से अधिक पत्नी आपकी जीवित नहीं होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप एक से अधिक पत्नी रखी हैं तो आपको क्या कहते हैं इसमें शामिल होने नहीं दिया जाना दिया जाएगा। इसी तरह से अगर आपकी शारीरिक योग्यता की अगर हम बात करें तो किसी भी ऐसे अभ्यर्थी को सेवा में किसी भी पद पर नियुक्त नहीं किया जाएगा यदि वह शारीरिक और मानसिक रूप से स्वस्थ नहीं है। तो इसका मतलब आपको शारीरिक रूप से भी क्या होना चाहिए, फिट होना चाहिए। ओके, अब बात करते हैं बच्चों हम इसकी शैक्षिक अर्हता की। ओके, तो शैक्षिक अर्हता में देखिए जो आप सहायक अध्यापक बनना चाहते हैं डिफरेंट डिफरेंट विषय के लिए डिफरेंट डिफरेंट है, तो यहाँ पर मैं एक दो विषय की शैक्षिक अर्हता बताऊंगा, बाकी आपको मैं यहाँ पर लिंक दे दूंगा, उस लिंक से डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक दे दूंगा, उस लिंक से आप जाकर जो Lt teacher की seva niymawali है उसको आप डाउनलोड करके वहाँ से आप अपनी शैक्षिक अर्हता को देख सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर मैं बताना चाहता हूँ जो मेन फोकस है, जो जो इम्पोर्टेंट Lt के जैसे सब्जेक्ट है, लाइक Lt सामान्य है, Lt मैथमेटिक्स है, Lt विज्ञान है, मैं इनकी आपको शैक्षिक अर्हता बता देता हूँ, उसी के अराउंड सभी की शैक्षिक अर्हता रहती है। ओके, तो यहाँ पर देख लेते हैं। सबसे पहले आपको अगर सहायक अध्यापक सामान्य बनना है तो आपको क्या चाहिए। आपको सबसे इम्पोर्टेंट ये है कि भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी भी विद्या विश्वविद्यालय से भूगोल, अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र एवं इतिहास के विषयों में किन्हीं दो विषयों के साथ स्नातक उपाधि चाहिए, यानी आपको ग्रेजुएट होना चाहिए। ओके, तो आप देख लीजिए कि भूगोल, अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र एवं इतिहास, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, पॉलिटी एवं हिस्ट्री, आप इनमें से किन्हीं भी दो सब्जेक्ट के संग आपका ग्रेजुएट होना चाहिए। ओके, ये तो आपकी हो गई पहली अर्हता जो कि इम्पोर्टेंट है। इसके बाद जो दूसरी अर्हता है कि आपको राजकीय या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त प्रशिक्षण संस्थान से Lt डिप्लोमा, Lt डिप्लोमा या आपको शिक्षा शास्त्र यानी बीएड की उपाधि आपके पास होनी चाहिए। तो सीधी सीधी सी बात है कि आपको सबसे पहले क्या चाहिए, ग्रेजुएट होना चाहिए, ध्यान में रहे ग्रेजुएट होना चाहिए। जो आपके, अगर आपको Lt सामान्य बनना है तो आपके सामने चार सब्जेक्ट ये दिए हुए हैं, इन चार सब्जेक्टों में से आपको किसी भी दो विषय में आपको क्या होना चाहिए, ग्रेजुएट होना चाहिए। ओके, और इसके अलावा आपको बीएड होना चाहिए, यानी आपके पास बीएड की उपाधि होनी चाहिए। ये दो चीज़ें तो आपके पास हैं। इसके अलावा आपके पास एक और ऑप्शन है जिसे एनसीईआरटी के क्षेत्रीय शिक्षा संस्थान से चार वर्षीय इंटीग्रेटेड कोर्स होता है जिसको बीएडी बोलते हैं। तो भूगोल, अर्थशास्त्र, नागरिक शास्त्र एवं इतिहास के विषयों में किन्हीं भी दो विषयों के संग ये हो सकता है। ओके, तो ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ओके, इस, इसके अलावा आपको ध्यान रहे।
यूटीईटी आपका, अगर आपको सहायक अध्यापक एलटी पद में नियुक्ति चाहिए तो आपको यूटीटी टू या सीटीटी, यूटीटी का मतलब ये होता है Uttarakhand teaching eligibility test, okay, और सीटीटी का मतलब ये होता है central teaching eligibility test, okay, इसका होता है पार्ट टू। इसको आपने अनिवार्य करना, उसको, इसको उत्तीर्ण करना बहुत ही अनिवार्य है। यानी अगर आप एलटी टीचर बनना चाहते हैं तो आपका यूटीटी या सीटीटी या दोनों भी आपको क्लियर करना बहुत इंपॉर्टेंट है, सेकंड पार्ट, ये ध्यान में रहे, ओके, सबसे इम्पोर्टेंट। उसके अलावा आपका जो प्रशिक्षण पाठ्यक्रम है राष्ट्रीय अध्यापक शिक्षा परिषद से मान्यता प्राप्त होना अनिवार्य है, ओके, सबसे इम्पोर्टेंट। अब इसमें एक चौथा पॉइंट है कि देखिए उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की परिधि से बाहर समूहों की भर्ती पर वही अभ्यर्थी पात्र होगा जो उत्तराखंड राज्य में सेवायोजन में पंजीकृत होगा। अब इसको, इसमें थोड़ा संशोधन हो गया है, यहाँ पर मैं आपको संशोधन दिखा दूँ कि अब क्या है कि आप उत्तराखंड लोक सेवा आयोग की परिधि के अंतर्गत तथा लोक सेवा आयोग की परिधि के बाहर समूह गौ की भर्ती के लिए अनिवार्य वांछित अर्हता नियमावली 2010 समय समय पर यथा संशोधित के प्रावधानों के अनुसार होगी। कहने का मतलब ये है कि अब सेवायोजन कार्यालय में पंजीकृत होने की बाध्यता लागू नहीं है, यानी सेवायोजन में पंजीकृत होने की पहले बाध्यता होती थी एलटी को, अब वो नहीं है। तो आपको शायद पता लग गया होगा कि अब आपके सामने क्या-क्या आपको चाहिए अगर आप एलटी सहायक अध्यापिका या सहायक अध्यापक बनना चाहते हैं, वो भी सामान्य विषय से, तो आपको क्या-क्या चाहिए। सबसे पहले तो आपको ग्रेजुएट होना चाहिए किन्हीं भी दो सब्जेक्टों से, जो आपके सामने सब्जेक्ट हैं। सब्जेक्ट कौन-कौन से हैं? अर्थशास्त्र, राजनीति शास्त्र, इतिहास और भूगोल। इसके अलावा आपको बीएड चाहिए, ओके, और इसके अलावा आपने यूटीटी या CTT part two, UTT CT part two, ये आपका क्या होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए, तभी जाके आप एलटी के लिए एलिजिबल होंगे, ओके। इसी तरह से अगर हम दूसरे सब्जेक्ट में अगर योग्यता देखें, जैसे सहायक अध्यापक आपको गणित बनना है तो इसमें भी सेम योग्यता होगी। तो आपको क्या करना चाहिए, भारत में विधि द्वारा स्थापित किसी भी विश्वविद्यालय से गणित और भौतिकी यानी फिजिक्स और मैथ्स, ओके, इसके संग आपका ग्रेजुएट होना चाहिए, ओके, इसके संग आपका ग्रेजुएट होना चाहिए। इसके अलावा इसकी भी योग्यता सेम है, आपको बीएड होना चाहिए और इसके अलावा यूटीटी या सीटीटी टू में से कोई भी एक आपका क्या होना चाहिए, क्लियर होना चाहिए। दोनों हो जाए तो और भी अच्छी बात है ना। तो ये इस तरह से इसकी योग्यता है, ओके। इसी तरह से हम देखते हैं कि अगर आपको सहायक अध्यापक विज्ञान बनना है या सहायक अध्यापिका विज्ञान बनना है तो इसके लिए भी आपको क्या है कि रसायन विज्ञान, जंतु विज्ञान, वनस्पति विज्ञान के संग विज्ञान स्नातक होना चाहिए। तो यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि अगर आपको एल टी साइंस बनना है तो आपको जेड बी सी होना ज़रूरी है। ध्यान में रहे, कई बार लोग इसमें कंफ्यूज होते हैं। देखिए एल टी मैथ्स बनने के लिए तो सिर्फ फिजिक्स और मैथ्स चाहिए, जबकि एल टी साइंस बनने के लिए जूलॉजी, बॉटनी, केमिस्ट्री तीनों होनी चाहिए। ये चीज़ ध्यान में रहे, ओके। और इसी तरह से आपको इसमें क्या चाहिए, बीएड और टैट। टैट यानी यूटीटी और CTT. CTT part two, part two का मतलब ये है जो सिक्स से लेकर एट्थ तक के लिए होता है। देखिए टैट के दो पार्ट होते हैं, एक टैट वन होता है, एक टैट टू होता है। तो टैट वन क्या होता है, प्राइमरी टीचर के लिए होता है जो कि एक से लेकर पाँच पढ़ाते हैं, और टैट टू होता है वो कि सिक्स से लेकर एट्थ के लिए होता है, ओके। इसके बारे में भी मैं आगे कभी डिटेल वीडियो बनाऊंगा कि टैट होता क्या है, तो फिलहाल अभी आप ध्यान में रख लो कि आपको क्या क्या चाहिए, ओके। इसी तरीके से सारे सब्जेक्ट्स की जो योग्यता है वो इसी तरीके से है, तो आप उसको ध्यान में रखेंगे। यहाँ पर एक पॉइंट मैं और डिस्कस करना चाहता हूँ जिसको हम थोड़ा सा देख लें कि जब आप यूटीटी और सीटीटी की बात करते हैं तो इसमें कला शिक्षा और गृह विज्ञान के अध्यापकों को थोड़ा सा छूट है, ओके। यानी उनको टैट क्लियर करना इतना नेसेसरी नहीं है। इसके अलावा बात करते हैं इसके वेतनमान की, तो देखिए वेतनमान इसका बहुत बढ़िया है। ये आता है आपका पद का नाम आपका सहायक अध्यापक है। इस समय पे ये आता है लेवल सेवन पर। लेवल सेवन यानी जो इसका वेतनमान है चवालीस हज़ार नौ सौ से लेके एक लाख बयालीस हज़ार चार सौ तक है, ओके, जो कि बहुत बढ़िया अमाउंट है। तो यानी अगर आप एलटी टीचर यानी सहायक अध्यापक बनेंगे तो आपको शुरुआती जो आपका लेवल होगा सेवन होगा, जो कि छियालीस सौ ग्रेड पे के अंदर आता है, ओके। तो ये बहुत अच्छा और रिस्पेक्टेड पद है। अगर आप बात करें परीक्षा की तो देखिए इसी में थोड़ा सा पेंच थोड़ा फंसा है कि देखिए होता क्या था कि इन्होंने अब जिसमें यहाँ पर जो सीधी भर्ती के द्वारा जो आपकी परीक्षा होगी वो यूके ट्रिपल एस सी आयोजित कराएगा। तो इसमें परीक्षा के दो पार्ट दिए हुए हैं, एक है शैक्षिक अभिवृद्धि तर्क शक्ति का और सामान्य ज्ञान का सौ नंबर का पेपर, और एक आता है आपका जिस पद के लिए आपने आवेदन किया, जैसे एल टी साइंस के लिए किया है तो एल टी साइंस में आपके जूलॉजी बॉटनी केमिस्ट्री से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे। इस तरह से अगर आपने एल टी मैथ्स के लिए अप्लाई किया है तो उसमें मैथ्स और फिजिक्स के क्वेश्चन आएंगे। तो उस विषय से संबंधित क्वेश्चनों का सौ नंबर का पेपर। तो इस एक्चुअली दो पेपर होते हैं सौ सौ नंबर के। लेकिन मैं आपको क्लियर करना चाहता हूँ कि अभी जो ये बारह सौ पद आएंगे ये इस पैटर्न के अनुसार नहीं होंगे। अभी का जो पैटर्न है वो सिंपल है, सौ नंबर का पेपर। मैं आपको बता दूं इसमें आपका क्या होगा, सौ नंबर का पेपर होगा जिसमें आपके सिंपल सा है, तीस नंबर का पेपर होगा जो कि होगा टीचिंग पेडागॉगी से रिलेटेड, यानी आपकी शैक्षिक अभिवृत्ति से रिलेटेड होगा। ओके, शैक्षिक अभिवृत्ति का तीस नंबर का पेपर होगा, बाकी का सत्तर नंबर जो आपका सब्जेक्ट है उससे रिलेटेड होगा। तो अगर सत्तर नंबर में अगर आप एलटी मैथमेटिक्स बनना चाहते हो तो सत्तर नंबर पे जो क्वेश्चन आएंगे वो आपके मैथमेटिक्स और फिजिक्स से आएंगे। इसी तरह से अगर आप एलटी साइंस बनना चाहते हो तो सत्तर नंबर का जो पेपर होगा वो आपका जूलॉजी, बॉटनी और केमिस्ट्री से आएगा। तो आप ये भी ध्यान में रखें, तो ये नियमावली चेंज होने के कारण ही जो आपके एलटी के पद थे वो रुक गए थे इस समय पे। तो अब लेकिन क्लियर हो चुका है, यूके ट्रिपल एस सी ने अभी क्लियर कर दिया है कि भाई अभी जो पेपर होगा वो सौ नंबर के पैटर्न पे होगा। तो बहुत बढ़िया, मेरे हिसाब से बहुत अच्छा पैटर्न है कि सौ नंबर का एक पेपर होगा, उसमें तीस नंबर की आपकी टीचिंग पेडागॉगी आएगी और सत्तर नंबर का आपका सब्जेक्ट आएगा जिस सब्जेक्ट से आपने अप्लाई किया है। ओके, अब बात करते हैं बच्चों इसकी तनख्वाह की कि इसको in hand सैलरी कितनी मिलेगी। बच्चों इससे पहले मैंने पिछले वीडियो में कनिष्ठ सहायक की in hand सैलरी कितनी मिलती है, कैसे कैलकुलेट होती है, उसके बारे में मैंने डिटेल में डिस्कशन किया है। तो आप चाहें तो मैं उसका लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप उसको चाहें तो वहाँ पर देख सकते हैं उस वीडियो को। तो आपको बहुत ईजीली होगा कि मैं किस तरीके से कैलकुलेट करता हूँ। तो बच्चों इस समय पर जो एलटी है, एलटी का जो बेसिक है वो है चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये और इस समय उत्तराखंड राज्य में सत्रह परसेंट डी ए चल रहा है, क्योंकि इसका ग्रेड पे छियालीस सौ है और इसको एच आर ए आपका छत्तीस सौ मिलेगा। अब ये छत्तीस सौ कैसे मिलेगा मैं आपको बता देता हूँ कि लास्ट वीडियो में मैंने डिस्कस भी किया था। तो अगर आप ध्यान से देखें, आप लेवल सेवन पे देखिए कि लेवल सेवन में हमने एच आर ए को भी दिखाया है, इसके बारे में मैंने अपनी पुरानी वीडियो में डिस्कस किया था कि देखिए अगर आप देहरादून मसूरी जैसे क्षेत्र में हैं तो आपको चौवन सौ रुपये मिलेंगे। इसी तरह से अगर आप जनपदी मुख्यालय है लाइक काशीपुर, रुद्रपुर, हल्द्वानी, तो इस क्षेत्र में आपको पैंतालीस सौ रुपये मिलेंगे। ओके, इसी तरह से अगर आप अवर्गीय क्षेत्र में हैं यानी दुर्गम एरिया में हैं तो दुर्गम एरिया में आपको जो मिलेगा वो मिलेंगे छत्तीस सौ रुपये। ओके, तो आप जब डेफिनेटली जब आपकी नई नियुक्ति होती है तो हम ये मानते हैं कि जो एलटी टीचर है उनकी दुर्गम में ही नियुक्ति होती है। तो इस समय मैं कैलकुलेट कर रहा हूँ कि जो बंदा है, अगर सपोज करो अगर आप नए टीचर, अगर आप एलटी टीचर लगते हैं तो जिस तरह के इन्होंने नियम बना रखे तो आपको दुर्गम में ही नियुक्ति मिलेगी, यानी अवर्गीय के क्षेत्रों में मिलेगी। तो मेरा मानना है कि जो एच आर है वो कितना होगा, छत्तीस सौ रुपये होगा। ओके, तो अगर हम यहाँ से कैलकुलेट करें तो सबसे पहले आप ध्यान में रहें कि एक चीज़ होती है यू डी ए, जिसको मैंने बताया था Uttarakhand development allowance. Uttarakhand development allowance इसको कितना मिलेगा, वो होता है ग्रेड पे का दस परसेंट, यानी ये हो जाएगा चार सौ साठ रुपये। तो अब हमारे पास सारी चीज़ें आ चुकी हैं। तो सबसे पहले हम बेसिक का सत्रह परसेंट कैलकुलेट करके उसमें ऐड करेंगे, फिर उसके बाद उसमें हम एच आर ए ऐड करेंगे और फिर उसमें यू डी ए ऐड करेंगे। ओके, तो देखिए क्या इसकी प्रोसेस है। सबसे पहले क्या हो जाएगा आपका, आप निकालेंगे चवालीस हज़ार नौ सौ का, मैंने आपको पहले बताया था कि आप निकालिए इसका एक सौ सत्रह परसेंट।
ओके, तो आप इसका 117 परसेंट अगर आप कैलकुलेट करें तो ये आएगा बावन हज़ार पाँच सौ तैंतीस रुपये। ओके, अब इसमें आप ऐड करेंगे एच आर ए, जो कि मैंने आपको पहले बताया था। एच आर ए आपका कितना है? एच आर ए आपका है छत्तीस सौ रुपये। ओके, तो इसमें आप कितना ऐड कर देंगे? बावन हज़ार में आपने प्लस इसमें ऐड करना है छत्तीस सौ रुपये। ओके, फिर प्लस हमने पहले बोला उत्तराखंड जो डेवलपमेंट अलाउंस है, उत्तराखंड डेवलपमेंट अलाउंस आपका कितना है? चार सौ साठ रुपये। तो इसमें आप कितना ऐड करेंगे? चार सौ साठ रुपये। ओके, तो अगर हम इसको कैलकुलेट करें तो ये आपका आ जाएगा छप्पन हज़ार पाँच सौ तिरानवे रुपये। ओके, तो छप्पन हज़ार पाँच सौ तिरानवे रुपये ये आपकी क्या रहेगी? ग्रॉस सैलरी रहेगी। ग्रॉस सैलरी का मतलब ये होता है कि जिसमें से आपका कोई डिडक्शन नहीं हुआ। तो क्योंकि हम लोग एनपीएस के दायरे में आते हैं तो एनपीएस में आपका दस परसेंट आपके प्राइन खाते में जमा होगा। तो हम इसके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं भाई कैसे होगा। तो बच्चों चवालीस हज़ार नौ सौ रुपये आपका बेसिक है, इसका आप निकालेंगे एक सौ सत्रह परसेंट। ओके, सत्रह परसेंट निकालने में ऐड करना है तो इसको एक सौ सत्रह परसेंट अगर आप निकालें तो अभी हमने देखा था बावन हज़ार पाँच सौ तैंतीस रुपये। ओके, अब इसका जो दस परसेंट है, यानी इसका जो दस परसेंट है वो इसमें से माइनस हो जाएगा। तो अगर आप इसका दस परसेंट अगर आप निकालें तो इसका दस परसेंट होगा बच्चों कितना होगा? बावन हज़ार पाँच सौ तैंतीस का दस परसेंट अगर आप निकालें तो ये आएगा आपका five two five three rupees. Okay, ये आपने क्या कर देना है, ये आपका कहाँ जाएगा? एनपीएस खाते में जाएगा, ध्यान में रहेगा। तो आप इसका टेन परसेंट अगर आप माइनस करें तो कितना आएगा? तो बच्चों ये आ जाएगा आपका सैंतालीस हज़ार दो सौ अस्सी रुपये। ओके, इसमें आप क्या ऐड करेंगे? इसमें आप ऐड करेंगे एच आर ए। आप इसमें एच आर ए ऐड करिए। एच आर ए के बारे में मैंने अभी आपको बताया था कि अगर आप अवर्गीकृत क्षेत्र में हैं तो आपको छत्तीस सौ रुपये एच आर ए मिलेगा। तो छत्तीस सौ रुपये आप इसमें ऐड कर दीजिए। ओके, छत्तीस सौ रुपये ये आप इसमें ऐड करेंगे। इसके अलावा आपको मिलेगा उत्तराखंड डेवलपमेंट अलाउंस जो कि कितना है? चार सौ साठ रुपये। तो आप इसमें प्लस चार सौ साठ रुपये भी करेंगे। तो अगर आप इनका टोटल करें तो टोटल आपका आता है इक्यावन हज़ार तीन सौ चालीस रुपये। ओके, इक्यावन हज़ार तीन सौ चालीस रुपये आपकी नेट तनख्वाह रहेगी। अब इसमें एक चीज़ और है, इसको हम बोलते हैं जी I S. आपका जी I S कटेगा इसमें दो सौ रुपये। तो अगर आप इसमें से दो सौ रुपये माइनस करें, इक्यावन हज़ार एक सौ चालीस रुपये। ओके, तो बच्चों इक्यावन हज़ार एक सौ चालीस रुपये ये है आपकी नेट सैलरी। नेट सैलरी का मतलब होता है in hand, तो यानी in hand तनख्वाह आपको इक्यावन हज़ार एक सौ चालीस रुपये मिलेगी अगर आपका चयन सहायक अध्यापक के रूप में यानी Lt teacher के रूप में होता है। तो ये बहुत ही बढ़िया अमाउंट है। मेरी तरफ से आप सभी लोगों को बहुत बहुत शुभकामनाएं। बारह सौ पद जो निकल के आए हैं, बहुत ज़्यादा पद हैं, कम नहीं हैं। उत्तराखंड में सबसे ज़्यादा जो वैकेंसी निकलती है वो टीचर्स की ही निकलती है, तो आपके लिए बहुत बढ़िया मौका है। तो आप सभी लोगों को शुभकामनाएं। And till then take care and good bye.